जी का जो पार्थिव शरीर है उसको इस वक्त अंतिम यात्रा के लिए अपने अंतिम पड़ाव पर लाया जा रहा है। ये सीधे दृश्य आप देख रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद पार्थिव शरीर को कंधा दे रहे हैं, साथ में उनके परिवार के अन्य लोग भी वहाँ पर मौजूद हैं। वो दृश्य हम आपको दिखा रहे थे और ये जो दृश्य हैं, ये ये आप ये सीधे दृश्य आप इस वक्त देख रहे हैं गांधीनगर से। अंतिम यात्रा के लिए हीराबेन के पार्थिव शरीर को इस वक्त लाया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद कंधा दे रहे हैं। प्रधानमंत्री के जो भाई हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, परिवार के अन्य जन भी यहाँ पर मौजूद हैं। प्रधानमंत्री कुछ ही देर पहले गांधीनगर पहुँचे थे, उसके बाद वो अपने घर पर गए, उन्होंने पार्थिव शरीर को पुष्पांजलि अर्पित की और उसके बाद प्रधानमंत्री शव यात्रा में शामिल हुए। और इस वक्त ये सीधे दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं, Gujarat के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल भी वहाँ पर मौजूद हैं और प्रधानमंत्री और उनके भाई और परिवार के जो अन्य जन हैं वो इस शव यात्रा में शामिल हैं और अपने अंतिम पड़ाव की ओर इस वक्त ये शव यात्रा चल रही है। और लगातार जो हम अपने विशेष मेहमानों से भी लगातार बातचीत कर रहे हैं, जब अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की माताजी हीराबेन ने 100 साल अपनी ज़िंदगी के पूरे किए, उनका 100वां जन्मदिन मनाया गया। उस वक्त पर प्रधानमंत्री की ओर से एक ब्लॉग लिखा गया था और उस ब्लॉग को आप अगर पूरा पढ़ते हैं तो उस ब्लॉग में काफ़ी अच्छी तरह से प्रधानमंत्री ने अपने माताजी का जो जीवन है, जो अपना बचपन है, जिन अभावों से, जिन संघर्षों से, जिन खूबियों में वो वक्त बीता, वो बचपन बीता और वो दौर था, उस दौर को जिस तरह से प्रधानमंत्री ने परिभाषित किया है वो बहुत कुछ कहता है। वो ये भी बताता है कि किस तरह से प्रधानमंत्री ने अपने बचपन से सीख ली है, अपने माताजी के जीवन से सीख ली है। फिलहाल ये सीधे दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं। ये पार्थिव शरीर की जो अंतिम यात्रा है वो अपने अंतिम पड़ाव की ओर इस वक्त पहुंच चुकी है। यहाँ अग्नि को समर्पित किया जाएगा पार्थिव शरीर, जो ये आप सीधे दृश्य इस वक्त देख रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की माताजी हीराबेन का पार्थिव शरीर अपने अंतिम पड़ाव पर इस वक्त पहुंच चुका है और हिंदू सनातन रीति रिवाज के अनुसार जो भी कर्मकांड किए जाते हैं उनको यहाँ पर
அப்புறம் மீட்டிங்
अंजाम दिया जा रहा है।
செக்ரட்டரி போட்டியா?
और प्रधानमंत्री के लिए एक काफ़ी दुख का ये समय है, क्योंकि प्रधानमंत्री के जीवन में बहुत बड़ी प्रेरणा उनकी माताजी हीराबेन की रही है। जब जब प्रधानमंत्री Gujarat जाते थे, प्रधानमंत्री बनने के बाद वो अपनी माताजी से मुलाकात करते थे और वो तस्वीरें, वो दृश्य पूरे देश दुनिया के सामने आती थीं। और सबसे बड़ी बात यह है कि सौ साल की उनकी उम्र थी, लेकिन वो काफ़ी एक्टिव रहती थीं। कोरोना महामारी के दौर की हम बात करें तो प्रधानमंत्री की माताजी ने खुद सबसे पहले कोविड वैक्सीन लगाकर पूरे देश को एक उदाहरण दिया था और उस उम्र में कोविड वैक्सीन लगाकर पूरे देश को एक ताकत मिली थी वैक्सीन के प्रति कि वैक्सीन लगाकर कोई नुकसान नहीं है। जब पूरी दुनिया में हम देख रहे थे, तमाम देशों में वैक्सीन के प्रति कई नकारात्मक बातें सामने आ रही थीं और कई बड़े विकसित देशों में एक पूरा एक जनसंख्या का हिस्सा था जो वैक्सीन लगाने को तैयार नहीं था। ऐसे समय में प्रधानमंत्री की सौ साल की माताजी ने आगे बढ़कर खुद वैक्सीन लगवाई और पूरे देश को एक उदाहरण प्रस्तुत किया। और उसके बाद जब हम बात करते हैं हाल के विधानसभा चुनावों की, तो हाल ही में विधानसभा चुनाव संपन्न हुए हैं Gujarat में और हमने देखा कि प्रधानमंत्री की माताजी खुद पोलिंग बूथ पर पहुंची थीं, वहां पर जाकर उन्होंने वोटिंग की थी। लोकतंत्र के इस महापर्व में, जो महापर्व उस वक्त चुनावों का चल रहा था, उसमें उन्होंने हिस्सा लिया। या हम बात करें नोटबंदी की, उस वक्त के भी कुछ दृश्य सामने आए थे कि किस तरह से लाइन लगी हुई थी नोटों को बदलने की और प्रधानमंत्री की माताजी भी उसमें सम्मिलित हुई थी। अनिल बंसल जी हमारे साथ बने हुए हैं और इस वक्त ये सीधे दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं हिंदू रीति रिवाज के अनुसार पार्थिव शरीर के अंतिम संस्कार की जो रस्म है वो वहाँ पर निभाई जा रही है। प्रधानमंत्री वहाँ पर मौजूद हैं, परिवार के अन्य सदस्य वहाँ पर मौजूद हैं। अनिल बंसल जी, सवाल ये है कि प्रधानमंत्री पद पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, और ऐसे पद पर अगर परिवार के सदस्यों को कई तरह की सहूलियतें मिलती हैं, परिवार के सदस्य जो एक सामान्य परिवेश होता है उसमें कम ही देखने को मिलते हैं, लेकिन हम अगर देखते हैं प्रधानमंत्री के परिवार को, उनके भाइयों के परिवार को, उनके माताजी के जीवन को, तो कभी ये लगा नहीं कि वो, वो प्रधानमंत्री की माताजी हैं या उनके परिवार वो प्रधानमंत्री का परिवार है। बड़े सामान्य तौर पर ये लोग रहते हैं। और प्रधानमंत्री की माताजी की बात करें तो काफ़ी सादा जीवन उन्होंने जिया है। क्या कुछ कहेंगे?
जी के बड़े भाई हैं सोम भाई, और उनके प्रति सोम भाई का नरेंद्र भाई के प्रति काफी लगाव भी रहा है और नरेंद्र भाई भी सोम भाई का बहुत आदर करते हैं, क्योंकि पिता के बाद एक तरह से सबसे बड़े होने के नाते परिवार का बोझ उन्हीं पर था।
किया जा रहा है। सौ साल का ये जीवन जिसका ज़िक्र करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फेसबुक के कॉन्क्लेव में उन्होंने कहा था, मेरी माँ आज तक में अब एक अच्छी
तो सोम भाई के घर जाने का मुझे अवसर मिला 2016 में, उनके प्रधानमंत्री बनने के बाद। वो खुद गांधीनगर से हमें अपने साथ ले गए और मैं हैरान था, उनके घर पर न कोई कुक था, न कोई गार्ड था, न कोई नौकर था।
और आज जब वो सौ साल के जीवन को
और सोम
हम्म।
शब्दों में बयां करते हैं, तब प्रधानमंत्री ने कहा
भाई की पत्नी ने खुद पकौड़ी बनाई, चाय बनाई और मैं और एक मेरे मित्र थे, हम दोनों को उन्होंने प्रेम भाव से नाश्ता कराया।
कि उन्होंने अपने त्रिमूर्ति दिखाते हैं। शानदार शताब्दी
हम सोचते थे इनके साथ एक फोटो ले लें,
हम्म।
माँ उन्होंने हमेशा से त्रिमूर्ति की अगुवाई की है, जिसमें एक तपस्वी भी
लेकिन हम कह नहीं पाए संकोचवश। तब सोम भाई ने खुद कहा कि एक फोटो तो हो जाए हम सबका, फिर पता नहीं
हम्म।
निष्ठा से धार्मिक और मूल्यों के
कब मिलना होगा नहीं होगा। तो मैं उनकी सरलता और सादगी, मैंने पूछा आपके घर में कोई काम वाली नहीं है?
हम्म। हम्म।
प्रधानमंत्री ने आज इन शब्दों के साथ ये कहा, उस उस तपस्या को याद करते हुए हम सब जीवन वो भावों से और उन्होंने कहा, हमेशा कहा था कि
तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, बहुएं हैं, बहुएं काम पर गई हुई हैं और कोई बात नहीं। और उनकी पत्नी ने प्रेम भाव से जो पकौड़ी खिलाई, मैं हैरान था किसी प्रधानमंत्री के बड़े भाई के घर में ये व्यवस्था हो सकती है जहां कोई के संरक्षण की
हम्म।
चर्चा आप लोग
चिंता थी।
हम्म।
करते हैं वो भी बने रहिए हमारे साथ।
और हम सब जानते हैं कि जो बच्चों को पहली पाठशाला उसकी उनकी माँ होती है।
फारूक अब्दुल्ला साहब हमारे साथ कांग्रेस के नेता जुड़ रहे हैं। फारूक जी, सौ साल पहले हीराबा प्रधानमंत्री के लिए प्रेरणा भी और हमेशा
जो संस्कार माँ से मिलते हैं वो जिंदगी भर कोई बच्चा नहीं भूलता। तो माँ अपने बच्चों को अच्छे।
बिल्कुल अनिल जी, ये हम बातचीत जारी रखेंगे। फिलहाल हम दर्शकों को ये सीधे दृश्य गांधीनगर से दिखा रहे हैं, जहां पर हिंदू सनातन रीति रिवाज के अनुसार जो अंतिम संस्कार किया जाता है, वो कर्मकांड जो होते हैं वो वहां पर निभाए जा रहे हैं।
आज क्या कहेंगे आप?
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर मौजूद हैं, परिवार के अन्य सदस्य वहां पर मौजूद हैं, प्रधानमंत्री के भाई वहां पर मौजूद हैं। ये सीधे दृश्य इस वक्त हम गांधीनगर से आपको दिखा रहे हैं कि हिंदू रीति रिवाज के अनुसार जब अंतिम संस्कार किया जाता है तो अंतिम संस्कार करने से पहले शव को नहलाया जाता है, शव पे लेपन किया जाता है। और ये आप देख सकते हैं, ये हिंदू सनातन रीति रिवाज के अनुसार अंतिम संस्कार की जो परंपरा है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त निभा रहे हैं। उनके परिवार के सदस्य, उनके भाई सब यहाँ पर मौजूद हैं।
अनिल जी हमारे साथ बने हुए हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। अनिल जी, 2014 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब दिल्ली आए, प्रधानमंत्री बने, तो किसी को ये आशा नहीं थी कि उसके ठीक बाद प्रधानमंत्री स्वच्छ भारत अभियान शुरू करेंगे और शायद बहुत कम लोगों को इस तरह की आशा रही होगी कि इस तरह का कोई अभियान प्रधानमंत्री की ओर से शुरू किया जाएगा। और आज 2022 है, इन आठ सालों में आप देखिए तो भारत के अंदर स्वच्छता को लेकर के एक मानसिकता ही बदल चुकी है। और उसके बाद जब हम जाते हैं प्रधानमंत्री के बचपन में और सब कुछ हमको जो भी कंटेंट इससे रिलेटेड आज इस ब्लॉग के ज़रिए मिल रहा है, वो लिखते हैं कि किस तरह से उनकी माताजी को स्वच्छता पसंद थी, वो बिस्तर को सलीके से लगाती थीं। तो ये जो सीख है स्वच्छता की, जो बचपन में अपनी माताजी से उन्होंने सीखी और जब उनको मौका मिला, वो देश के सर्वोच्च पद पर आसीन हुए, तो उन्होंने इस सीख को देशवासियों के सामने भी रखा। अनिल जी।
देखिए, स्वच्छता के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा जो मल विसर्जन को उन्होंने पाया, तो इसके लिए आवश्यकता कि शौचालयों की व्यवस्था।
हम्म।
तो पूरे देश में ये शौचालयों का एक अभियान चलाया गया, मुफ्त शौचालय, उसमें सरकार ने योगदान किया, क्योंकि लोग खुले में शौच करते थे, इससे दुर्गंध भी फैलती थी और गंदगी भी फैलती थी।
हाँ। हम्म।
फिर कूड़े के बारे में लेकर किया गया और इसका प्रभाव हुआ है काफी। मैं ये तो नहीं कह सकता कि शत प्रतिशत लोग शुद्धता के प्रति अपने कर के परिश्रम का कोई विकल्प नहीं है और सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। तो अपनी माँ से उन्हें ये परिश्रम की जो प्रेरणा मिली है, आज इस आयु में।
ठीक है अनिल जी, इस बात को हम जारी रखेंगे। फिलहाल ये सीधे दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं, शव को अग्नि को समर्पित इस वक्त किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके भाई, आप देख सकते हैं ये सीधे दृश्य, पार्थिव शरीर को अग्नि को समर्पित किया जा रहा है। और हिंदू सनातन परंपरा, हिंदू रीति रिवाजों में मनुष्य अपने अंतिम वक्त पर, जो कहा जाता है कि पंच महाभूतों से ये शरीर बना हुआ है, और अपने अंतिम वक्त पर मनुष्य उन्हीं पंच महाभूतों में समा जाता है। ये वो दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं जब पार्थिव शरीर को अग्नि को समर्पित किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके भाई जो वहाँ पर मौजूद हैं, उनकी ओर से मुखाग्नि दी गई है और अब ये चिता को आग दे दी गई है। हिंदू सनातन परंपरा के अनुसार पंच महाभूतों से बना हुआ ये शरीर अंत में उन्हीं पंच महाभूतों में समा जाता है। ये दृश्य आप देख रहे हैं।
वो हीराबेन जिनकी तस्वीरें जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री बने हैं, उनकी तस्वीरें, उनके दृश्य लगातार देश और दुनिया के सामने आते रहे हैं। कई तरह से वो दृश्य आए। सौ साल की उनकी ज़िंदगी, हाल ही में उन्होंने अपना सौवां जन्मदिन मनाया, लेकिन अपने अंतिम पल तक वो सक्रिय रहीं, चाहे कोविड की वैक्सीन लगवाने की बात हो या हाल ही में संपन्न हुए Gujarat विधानसभा चुनाव में पोलिंग बूथ पर जाकर वोटिंग करने की बात रही हो, या नोटबंदी के दौरान हमने देखा था कि वो खुद लाइन में लगी हुई थी आम जनता के साथ। सक्रिय हीराबेन की जीवन यात्रा अब अग्नि को समर्पित हो गई है। पंच महाभूतों से बना हुआ ये शरीर अग्नि को समर्पित हो गया है और ये शरीर उन्हीं पंच महाभूतों में समा जाएगा। आप देख सकते हैं, हिंदू सनातन रीति रिवाज के अनुसार अंतिम संस्कार की जो प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया को इस वक्त मूर्त रूप दिया जा रहा है। हीराबेन के बेटों के द्वारा मुखाग्नि दी गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उन्होंने भी मुखाग्नि दी। और एक माँ के लिए इससे सफल यात्रा क्या हो सकती है कि अभाव में, गरीबी में बीती हुई जिंदगी, और उन्होंने अपने बच्चों को ऐसे संस्कार दिए, ऐसी शिक्षा दी कि आज एक पुत्र भारत के सर्वोच्च पद पर आसीन है, और न सिर्फ भारत के सर्वोच्च पद पर आसीन है, बल्कि उसका नाम आज देश और दुनिया के शीर्ष नेताओं में लिया जाता है, शीर्ष ताकतवर नेताओं में लिया जाता है, शीर्ष विख्यात नेताओं में लिया जाता है। ये एक सफल जीवन है जो जीवन इस लोक में खत्म हो गया। पार्थिव शरीर अग्नि को समर्पित किया जा रहा है। पंच महाभूतों से बना हुआ ये शरीर फिर पंच महाभूतों में समा जाएगा और हिंदू माइथोलॉजी के अनुसार आत्मा अमर रहती है, अजर रहती है, शरीर खत्म हो जाता है और पंच महाभूतों से बना हुआ ये शरीर यहाँ अग्नि को समर्पित कर दिया गया है और वापस ये शरीर पंच महाभूतों में समा जाएगा, लेकिन आत्मा अमर है, अजर है और वो आत्मा, उसकी सीख आज भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रूप में इस देश में मौजूद है और लगातार वो जिंदगी जिसने अपने जीवन का एक बड़ा हिस्सा संघर्षों में जिया, अभाव में जिया, गरीबी में जिया, लेकिन ईमानदारी के साथ जिया, स्वाभिमान के साथ जिया, मेहनत के साथ जिया, वो सीख जो उन्होंने अपने परिवार को दी, अपने परिवार के सदस्यों को दी, और वो सीख जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रूप में आज हम लोगों के सामने है। और लगातार हम उस ब्लॉग की बात कर रहे हैं जो प्रधानमंत्री ने अभी कुछ ही महीनों पहले हीराबेन के 100 साल पूरे होने पर उनके सौवें जन्मदिन पर लिखा था। उस ब्लॉग में लिखा गया है कि किस तरह से वो अभाव भरी जिंदगी में भी स्वाभिमान के साथ जीती थीं, स्वच्छता का जीवन जीती थीं, पक्षियों के लिए, जानवरों के लिए किस तरह से वो खाना रखती थीं और साथ ही साथ कोई स्वच्छता कर्मी, कोई सफाई कर्मी उनके घर के पास आकर सफाई करता था तो उसको भी पूरी इज्जत देती थीं और उस स्वच्छता कर्मी को पता होता था कि इसी घर में उनको चाय मिलेगी। उसके अलावा कई सारी विशेषताएं जो प्रधानमंत्री ने अपने ब्लॉग में लिखी है, उन विशेषताओं को अगर देखें तो वो आज प्रधानमंत्री के दृष्टिकोण के रूप में, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार के रूप में वो लगातार दिख रही हैं। चाहे हम अंत्योदय की थीम के साथ जो योजनाएं हैं, जन धन योजना की हम बात करें, महिलाओं के लिए उज्ज्वला गैस सिलेंडर की हम बात करें, उसके अलावा स्वच्छ भारत की हम बात करते हैं, जल संरक्षण की हम बात करते हैं, हर नीति में कहीं न कहीं उस नेतृत्व ने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो अपने बचपन में सीखा है, जो उनकी माताजी से उनको प्रेरणा मिली है, हर योजना में वो भाव परिलक्षित होता है। और जैसा कि अभी हम उस ब्लॉग के हिस्से को भी आपको पढ़कर सुना रहे थे, वो लिखते हैं कि आज अगर मैं अपनी माँ और अपने पिता के जीवन को देखूं तो उनकी सबसे बड़ी विशेषताएं रही हैं ईमानदारी और स्वाभिमान। गरीबी से जूझते हुए परिस्थितियां कैसी भी रही हों, मेरे माता-पिता ने ना कभी ईमानदारी का रास्ता छोड़ा, ना ही अपने स्वाभिमान से समझौता किया। उनके पास हर मुश्किल से निकलने का एक ही तरीका था, मेहनत, दिन रात मेहनत। और अग्नि को समर्पित कर दिया गया है ये पार्थिव शरीर पंच महाभूतों से बना हुआ। और हिंदू माइथोलॉजी में शरीर खत्म होता है, आत्मा नहीं खत्म होती। पंच महाभूतों से बना हुआ ये शरीर अग्नि के जरिए फिर उन्हीं पंच महाभूतों में मिल गया, मिल जाएगा, लेकिन आत्मा अमर है और साथ ही साथ वो सीख, वो प्रेरणा भी अमर है और वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रूप में हमारे पास मौजूद है। हीराबा की दी हुई शिक्षाएं, हीराबा की दी हुई सीख, हीराबा के जीवन से जो प्रेरणा मिली है, जो प्रधानमंत्री ने अपने जीवन में अभाव, गरीबी, संघर्ष देखा है, आज वो इन्हीं कारणों से देश को भी समझते हैं और अपनी इस तरह की नीतियां बनाते हैं। अनिल बंसल हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। अनिल जी, पंच महाभूतों से बना हुआ ये शरीर वापस पंच महाभूतों में इस वक्त समा रहा है, मुखाग्नि दे दी गई है, लेकिन आत्मा अमर है और वो सीख भी अमर है जो प्रधानमंत्री को एक मां से मिली है।
देखिए आप, हमारे वेदों में कहा गया है कि शतायु, जो पुण्यात्मा दिव्यात्मा है, उनको शतायु होने की कल्पना की गई है।
हम्म।
हीराबेन शतायु हुई, जो जीवन के चार हमारे वर्ण हैं, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, उन सबको उन्होंने जिया, पूरे स्वस्थ जीवन जिया। कमजोर अंगों के बावजूद वो किसी पर आश्रित नहीं रही, अपने रोजमर्रा के काम खुद ही कर लेती थी। तो ये एक आदर्श जीवन है, कोई दिव्यात्मा पुण्यात्मा को ये जीवन मिलता है।
हम्म।
और जो संस्कार की आप बात कर रहे हैं, प्रधानमंत्री जी ने कभी अपने को प्रधानमंत्री नहीं कहा, उन्होंने पहले दिन ही कहा था मैं प्रधान सेवक हूं। तो ये जो एक भावपूर्ण एक सेवा भाव है, जो मन में संस्कार है, जिसमें जो आपने कहा स्वाभिमान है लेकिन अहंकार नहीं, कई बार स्वाभिमान और अहंकार में बहुत महीन रेखा होती है, लेकिन ये स्वाभिमान है, ये अहंकार नहीं।
हम्म।
ये स्वाभिमान है जो सेवा का भाव रखता है, ये स्वाभिमान है जो अहंकार की तरह दमनकारी भाव नहीं रखता।
जी।
तो ये जो बड़ी बात है, जो संस्कार है, ये एक दिव्यात्मा पुण्यात्मा होने का प्रमाण है कि उन्होंने शतायु जीवन पाया और उनकी सब संतान अच्छी हैं और इतना एक पुत्र उन्होंने दिया। जैसे वे हम कह सकते हैं स्वामी विवेकानंद को हम याद करते हैं तो किसी न किसी रूप में जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं उनमें मैं विवेकानंद का स्वरूप देखता हूँ। उन्होंने राष्ट्रभक्ति, अपने संस्कार, अपनी संस्कृति, अपनी मानवता, इसके कल्याण को ही अपने जीवन का मिशन बनाया है और लगातार उस पर आगे बढ़ रहे हैं।
जी।
जनसेवा, जनसेवा, मानव मात्र की सेवा, जन कल्याण, अभावग्रस्त लोगों की चिंता, ये एक नेता से और क्या अपेक्षा कर सकते हैं आप लोकतंत्र में?
हम्म।
एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में किसी भी नेता का यही सच्चा मिशन और संकल्प हो सकता है कि वो लोगों की गरीबी को, पीड़ा को, अभाव को, कष्टों को खुद जीता हो, महसूस करता हो, उसके बारे में संवेदनशील हो। और ये भाव हम लगातार देख रहे हैं कि कोई ऐसा अवसर, चाहे कश्मीर में बाढ़ आई हो, चाहे सीमा पर लड़ते हुए जवान हो, किसी को प्रधानमंत्री ने ये एहसास नहीं होने दिया कि वो उनकी संघर्ष भरी जिंदगी को समझ नहीं रहे हैं या उसको जानते नहीं हैं या उसको पहचानते नहीं हैं या वो कोई उनसे अलग हैं।
हम्म।
प्रधानमंत्री हैं तो वो कोई विशेष दर्जे वाले हैं, जो सीमा पर जवान लड़ रहा है उसका कोई अलग दर्जा है। ऐसा कोई भाव, ऐसी कोई ए, सोच उन्होंने कभी डेवलप नहीं होने दी। तो यही बात है कि आप देखिए आज देश में जो हमारे फौजी हैं वो किसी भी जाति के हों, किसी भी बिरादरी के हों, किसी भी पार्टी को वोट देते हों, आखिर वो भी वोट देते हैं, लेकिन ये बात सब किसी भी फौजी से आप बात करिए वो कहेगा कि जो स्वाभिमान, जो आत्मसम्मान हम आज महसूस कर रहे हैं वैसा हमने अतीत में कभी नहीं किया।
हम्म। हम्म।
इसमें कोई दो राय नहीं है। और ये
बिल्कुल अनिल जी, प्रधानमंत्री का जो सफ़र रहा है उसमें एक बड़ा महत्वपूर्ण दौर रहा है। प्रधानमंत्री अपने घर से चले गए थे, रामकृष्ण मिशन मठ चले गए थे, उसके बाद उन्होंने पूरे भारत में कई जगह दौरा किया। तो उसको लेकर के वो लिखते हैं कि मैंने जब घर छोड़ने का फैसला कर लिया तो उसे भी माँ कई दिन पहले ही समझ गई थी। मैं माँ पिताजी से बात बात में कहता ही रहता था कि मेरा मन करता है कि बाहर जाकर देखूं दुनिया क्या है। मैं उनसे कहता था कि रामकृष्ण मिशन के मठ में जाना है। स्वामी विवेकानंद जी के बारे में भी उनसे खूब बातें करता था। माँ पिताजी ये सब सुनते रहते थे। ये सिलसिला कई दिन तक लगातार चला।
एक दिन आखिरकार मैंने माँ पिता को घर छोड़ने की इच्छा बताई और उनसे आशीर्वाद मांगा। मेरी बात सुनकर पिताजी बहुत दुखी हुए। वो थोड़ा खिन्न होकर बोले, तुम जानो, तुम्हारा काम जाने। लेकिन मैंने कहा कि मैं ऐसे बिना आशीर्वाद घर छोड़कर नहीं जाऊंगा। माँ को मेरे बारे में सब कुछ पता था ही। उन्होंने फिर मेरे मन का सम्मान किया। वो बोली कि जो तुम्हारा मन करे वही करो। हाँ, पिताजी की तसल्ली।